वेरी गूद मॉर्निंग क्लास 12 तुदेश प्रेटिकल इस तुदेटर्माइन दा स्पैसिव डिस अन्नोन वायर इसका रेसंज भी हमें गिवन नहीं है बट इसके रेसंज को फाइंड करने के बाद इसका स्पैसिव रेसंज फाइंड करना है यूजिं दिस अपरेटर्टर् रिज्ग या श्लाइड वायर विज्ग अब आप देख सकते हो इसमें ये एक एंड है एक वन मिटर का वायर इसलिए इसको मिटर भी चेह रहे है और यह एक एंड ए है जो की बैटरी या सेल भी लगा सकते है प्लॉपॉजितिव से कनेक्टिड है और नेगिटिव वाला प पार्ट इह उनों करें अभी तो यहां पर यह श्लाइड लगाना उसको हम उपद कर abbiamo उसका है अब पहर में इसका उनों नाद करना इसका समय करना उरिजिए तो यहां पर फोर रेस्सेंस होंगे, फाइव कहेंगे, फाइव रेस्सेंस होंगे, फोर रेस्सेंस का जो बैलेंस कंडिशन वाला जैसे प उपॉन की इसको दो आर अपॉन एस देन गैलोम में तरू करेंट नहीं जाएगी, यह इसका बेसिक प्रिंस्पल है, तो अब स्टार लेते हैं, अब P और Q क्या होगा, यह जो वन मिटर का वन वायर है, इसमें दो पार्ट होगा, उजिजिंग इस स्लाइडर यह जो कि, आधा कुछ पार्ट पी के लाएगा, तो रिमेंग पार्ट क्यू होगा, तो P उपॉन क्यू इस इकल टू आर अपॉन एस वाला कंसेप, यहां लगेगा, नहीं में चेक करहो, शर्कुट साही करेक्ड़े रोचा है, मैंने इस पार फेमें पे लिए पिजिएरे, यह आपका क्यार्ट की के लीए monsters, तो मिटिए और नियुक्त Ondुल से लुटई के लाएगा, तो आट कहाँ दिख हो, अर्ल इस पार्ट के लेख चैन जब slide कर रहा हूं तो एक पॉइंट पर आएगा जहां गैलोमेटर डिफ्लेक्शन जीरो देगा देखते हैं जीरो कहा आता है देखो यह जीरो आगया आपका ध्यान से देखें मैं थोड़ा से यहां पर यह ऐसे दो यहां पर देखो मैं slide कर रहा हूं और यहां पर चिंज स्क मिंटर पर आ रहा है तो हम यह नोट कर लेंगे कि ल 24 सेंटीमेटर तो 100 मैंस L क्या होगा है यहां जोगा है जोगा तो आर कहीं वन ओम ऐस तो S is equal to hand minus L upon L into capital R, इस formula से हमारा S आजाएगा, जब S आजाएगा, तो आपको पता है, इसमें क्या करना है, एसा आने के बाद, इस वाइर का cross-section नेज़े कैसे आएगा, इस रेशन्स को यूज कर एक स्क्रू गौज को यूज करके इसका radius निकालना पड़ेगा, जैसके आपने length class study किया है, radius निकालने के बाद, cross-section area आएगा, और फिर इसकी length measure करेंगे, इसको निकाल करके, स्केल पर रख करके, इसकी length measure कर लेंगे, तो इसका specific reasons आजाएगा, और हमारा practical complete हो जाएगा, यह जो reading लेनी है, 1 ohm पे लेनी है, 2 ohm पे लेनी है, 3 ohm पे लेनी है, ऐसा करके, s की 3 value है, इसकी mean value को हम s मानेंगे, s1 plus s2 plus s3.3, mean value को s लेंगे, और फिर इसके बाद, radius निकालके, cross-section से निकालके, length निकालकर, के specific reasons हम find कर लेंगे, यह पुरा practical है, आपका meter वेच को,